हेलो अग्रिबन एक बार फिर से आप सब्सक्राइब का हमारी उडिविजन पर स्वागत हैं तो पेट इसमें प्रिपरेसम में जो अंग्रेजी सब्जेक्ट अंग्रेजी से भी से हम लोग पढ़ रहे हैं तो उसकी इस continuation video में अब तक हम लोग इसके पहले पढ़ चुके हैं सब्जेक्ट अट्रेडिकेट, sentence, sentence के प्रकार, कैसे सालचना करणा के दार पर sentence कितने प्रकार के होते हैं फिर पिछली video में हम लोग होने पढ़ा कि question tag क्या होता है उसकी पहचान कैसे करते हैं और example में कैसे उसको यूज करते हैं आज हम लोग देखेंगे figure of speech के बारे में तो figure of speech एक बहुत बड़ा broad spectrum है लेकिन pit examination में exam में इतना broad level का question नहीं कुछ हैगा तो question को जल्दी जल्दी solve करने के लिए एक overall हमको concept clear होना चाहिए तो वही देखा जाएगा तो देखें क्या होता है पार साफी speech जैसे कि अब लोग पड़ेंगे संग्या, सर्वना, बिसे संड, क्रिया, बिसे संड ठीक है तो वहनी चीज है सेम इंग्लिस grammar में जैसे कि क्या होता है noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और interjection आठ इसके तत्व होते हैं ठीक है तो noun क्या होता है जैसे मतलब कि हिंदी में पढ़ते हैं संग्या किसे करते हैं किसी व्यक्ति वर्स तु अस्थान या चीज के नाम को संग्या करते हैं ठीक है तो वही noun is a person, place, animal, place or thing यह स्थान 9, तो क्या हो गया यह कितने प्रकार का होता है उसंग स्थान 5 फिक्रा के इसमें कैसे पहचान करेंगे, अगर मालूय आपको एक सेंतिन्स दे तही आ कि पहचान में कैसी क्यों प्रापर नाम हो तो जो किसी विशेश, व्यक्ति, वस्थान का बोध कर आ है, विशेश, विशेश Ir manWhat अत्वाइ सथान का बोध कर आ हो, उसे हम प्रापरनाम कहते हैं, ठीक है, और common noun किसे कहेंगे, तो इसका example जैसे हो गया, इंडिया, एक विसेस अस्थान है, कासी, एक विसेस, क्या है, प्लेस है, ठीक, और महात्मा गांधी, तो common noun क्या हो गया, common noun जो एक group, एक समुदाय को represent करता है, ठीक है, जैसे माल लिजे, animal क्या हो गया, या फिर माल लिजे की, dog एक category हो गई, ठीक है, तो dogs माल लिजे, एक, sorry, यह, dog, अब अगर माल लिजे, dog में किसी का नाम कोई रख दिया, तॉमी, ठीक है, इसका proper noun हो गया, और यह क्या हो गया, common हो गया, ठीक, अब माल लिजे, accessories, मैं एक कोई वर्ड गोला, accessories, किसी पार्ट की accessories है, या फिर इसको छोड़िये, मैं बोल रहा हूँ, mobile, तो यह common हो गया, ठीक है, अब अगर मैं बोल रहा हूँ, mobile की अपिक्छा, जैसे माल लिजे की, vivo या फिर Samsung, यह किसका प्रॉबर हो गया, इसका प्रॉबर में हो गया, समझे, example के लिए, collective नाम क्या होता है, जो किसी समूद को दर्स है, जैसे की भेडों का जुन्ड, या फिर एक आर्मी, समझ रहे हैं, एक group को, समूदाय को जो समझे, दर्स है, तो देखिए, यहां पी, flock, class, फिर उ ऐसा पतार्थ, जिससे कोई और वर्स्तु बन सके, वो material नाम क्यालाता है, तो cotton हो गया, gold हो गया, wood हो गया, silver हो गया, यह सब क्या है, material नाम, ठीक है, आगे क्या है, abstract नाम क्या होता है, जो जिससे किसी good, कार्य, अथवा, अवस्था का बोध हो, उसको हम लोग क्या अवस्था है, अवस्था है, अवस्था है, मजबूती है, success, connection, ठीक, तो यह सब, जिससे किसी हम, जिससे माल ले जाएटी, जिससे कि, the China and India connection has been stabilized for the further upcoming years, you know, like a proper way, एक अच्छे तरीके से, मजबूत तरीके से, दोनों एक अच्छा connection अब इस्टेबलाइज हो गया है, तो यह रहे कुछ क्या, नाम के बारे में जानने के लिए, क्या होता है नाम, प्रोनाम क्या होता है, जो संग्या के स्थान पर यू तो देखिए, जो संग्या के स्थान पर उप्योग किया जाए, उसको प्रोनावन करते हैं, जैसे कि, example में लिए, समझे, he, see, it, or they, blah, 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 you, तो, जैसे मा लिजे कि मैं example बोलूं, Mohan is watching my videos on YouTube channel, but he is not subscribing the channel, तो Mohan के जगह पे, बाद में हो लो क्या बोले, he is not subscribing, तो वहाँ पे ही सब्द क्या हो गया, प्रोनावन हो गया, ही सब्द क्या हो गया, प्रोनावन हो गया, एडजेक्टिव के लिए, प्रोनावन भी इसके फर्दर टाइप्स होते हैं, अब इसको द Overall एक उबर, आटी मोटा ना underway पताँ होना चाहिए, और इसी लेवल का ही पूछेगा, detailed नाewचप का इसमेँ ही पूछेगा, इसलिए आप लोग एकente और आप आइडिया होना चाहिए कि figure of speech होता क्या है अगर figure of speech से कहीं से भी question पूछे तो आप लोग उसको solve करने में सक्षम हो सकें अगला है adjective यानि कि विसेशन जो शंग्या अथवा सरवनाम की विसेशता को बताता है संग्या अथवा सरवनाम की जैसे क्या बोलें मोहन इस वेरी हैंडसम वहा है तो हैंडसम सब्द क्या है उसकी विसेशता बता रहा है किसकी मोहन की ठीक है mango is very sweet lovely fruit कह सकते हैं जोब यह sweet food या lovely food तो lovely या फिर sweet यह क्या हो गया विसेशता हो गया किसका mango गा ठीक है और चलिए तो adjective हो गया sweet lovely और रूचिका is very intelligent girl तो रूचिका सब्द क्या हो गया adjective हो गया यहीं कि विसेशन हो गया और वो किसकी विसेशता को बता रहा है रूचिका को रूचिका की ठीक है अगला है वर्व वर्व बतलब जिस ऐसा सब जिससे हमें किसी कारे के होने या करने की अजिशित्ता का बोद होता है जैसे की क्या हो गया slap एक जपड़ा मार दिए उसको और बार्क चिलाना और क्या हो गया कट कुक ठीक है अब यादी नहीं आ रहे है बहुत आरे वेसे याद होते है ठीक है तो यह हो गया पतला हुमारा वर्व जो क्रिया की विशिश्ता को बताए उसको एडवर्व करते है जैसे मान लीजिए रमेश आलवेश गो टू स्कूल तो गो हमारा क्या है जाना और यह क्या है वर्व है अब और अलवेश क्या है और शार। स्कूल अब आलवेश को इंटेंट कर रहा है उन्हीं सको पेज़ करते हैं जो गोड है उसको कौन और जादे प्रेरित कर रहा है तो वह आलवेज यानि कह सकते हैं कि गो यानि कि यह भी क्रिया है अब क्रिया को कौन मोडिफाई कर रहा है उसको और बढ़ा चड़ा करके एक्स्प्रेस कर रहा है इसमें अब कई टैप्स होते हैं जैसे फाईनायट वर्ब में अधि कि यह पो घंख रीक flosser और दूसरा है पोजिशन, प्री का मतलब होता है पहले और पोजिशन का मतलब एक अस्था, तो पहले अस्था मतलब अर्था, जो किसी नाउन या प्रोनाउन से पहले उप्यूगत होगा, उसी को हम लोग बोलेंगे प्री पोजिशन, ठीक है, और एक्जाम्पल देखिए, इन, एड, अन, बिसाइड, आउटसाइड, बाई, फॉर, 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 बिट्वीन, एटीसी, ठीक, जैसे माल देजे, कप इस प्लेस्ड, मतलब रखा हुआ है, आन देटेबल, तो देटेबल क्या है, नाउन है, उसके पहले क्या यूज हुआ है, आन, ठीक है, तो यह किसका बोध कराता है? अस्थान का बोध कराता है, जगख का, तो अन क्या हो गया, प्रिपोजिशन हो गया, आज रात हम लोग डिनर के जाए तो टू नाइट क्या हो गया की पहचान के जो दो सजयोजक आप लोगों पता होगा जोड़ने का कारूब करता है तो उसको सजयोजक बोलते हैं तो उसी प्रकार यह जो कुछ ऐसे सद्ध होते हैं जो अलग-अलग सद्धों को क्या करते हैं जोड़ने का काम करते हैं थैं दोनों को मिलाते हैं एक साथ उसको क्या房 बोलेंगे? संयोजब यानी conjunction तो जो सब्दों वाक्यों या उपरवाक्यों को आपस में जोडने कारे करता है ऐसा सब्द को हम लोग कहते हैं conjunction सब्द कहते हैं और ये दो मुख्यता है फर्दर दिवाइट होता है दो प्रकार में एक होता है sub-ordinating conjunction, दूसरा होता है co-ordinating conjunction तो sub-ordinating conjunction के कुछ ऐसे सब्द होते है जैसे कि and, but, yet, so therefore, for, as well as, etc ये जो सब लिवप लिवथ होंगे ये sub-ordinating conjunction में कुछे आएंगे के अदर रता हैंगे और co-ordinating conjunction में when, if, that, because, while, before, until, etc so we have came on the conclusion sorry तो हम लोग क्या समझे कि ये जो सब्द है ये sub-ordinating conjunction के अदर गता हैंगे यहाँ पे दिये गए सब-ordinating conjunction के अदर गता हैंगे और यहाँ पे मैं types इसलिए लिखाओं क्योंकि ये पूछता है पूछा है इसलिए मैं यहाँ फर्दर लिखाओं और बाठी जगा कुदा इंपोर्टन नहीं समझे इसलिए उसका tax नहीं लिखाओं लेगि इसका important process लेखी यहाँ पे classify करके लिखाओं ठीक है तो अगर माल दिजे कि मैं यहाँ पे एक example लिखूं जगा भी तोने बची ठीक है Mohan and Sita Sorry, and है नहीं Mohan and Sita went to Delhi Delhi हो गए है तो यह जो and है क्या हो गया conjunction का काम कर रहा है जोने का काम कर रहा है ठीक है तो देखिए conjunction का अगर example देखा जाए तो अगर एक example लिखूं I I I texted Ria and Gita अगर यह sentence दे दिया जाए ठीक है देखे कितनी बदलब फूटी किसमत है कि मैंने रिया और गीता दोनों को टेक्स्ट किया बट उसमें से कोई नहीं रिप्लाई किया बहुत सैड किवा था न देखे तो यह दोनों सब्द जो है लिया और गीता एक कंजक्शन से जुड़ रहे हैं जो की एंड से कौन है वो एंड है तो यह एंड क्या होगा कंजक्शन हो जाएगा खीक है और यहां पर देखे बट भी उजो हो रहा है अब अगर देखा जाए यह जो पहला आई टेक्स्टेट रिया एंड गीता एक सेंटेंस हो गया ना अप देम रिपलाई डूसरा सेंटेंस हो गया अब इस दो सेंटेंस को बट जुड़ने का अगाम कर रहे है इस पहले sentence को और दूसरे sentence को किसके द्वारा जोड़ा जा रहा है B.U.T. but but के द्वारा जोड़ा जा रहा है तो but भी क्या हो गया एक conjunction हो गया कौन सा conjunction sub-ordinating कर देखा अब इसी में अगर मैं और sentence जोड़ा दू इसी में अगर एक sentence और जोड़ा दू कि यहां से देखें क्या जाएगा आई टेक्स्टेड रिया एंड येता बट नन आप देंड रेप्लाइड देयरफोर कि आई स्टॉप्ट टेक्स्टिंग देम कि या फिर मैसेज इन देंड जो भी देए ठीक है पड़ाम स्वरूप या फिर जिसके फल स्वरूप मैं उन दोनों को मैसेज करना ही छोड़ दिया ठीक है तो आई टेक्स्टेड रियाइंड गीता बट नाप देंड रिप्लाइड देयरफोर आप यहां पर सोग ही लगा सकते हैं आई स्टॉप टेक्स्टिंग मैं उन दोनों को मैसेज करना छोड़ दिया देखें यहां पर एक सब्सक्राइड करनेक्शन क्या है और दूसरा बट है और यहां पर देखें तीसरे भाई साब आगे और उनका नाम क्या हो गया तो किस तरीके से कुछ एजांपल दिये जाएंगे और पूछा जाएगा कि कि इन दो गिवन फ्रेजेज विछ चाफ दियम है विंदा सब्सक्राइड आपको देख करके बताना रहे हैं ठीक है लास्ट वाला मुलोग पड़ते हैं इंटर्जेक्शन कि इंटर्जेक्शन क्या होता है तो ऐसा सथ जिनके द्वारा हर्ष सोक अब यहां पर किसी लडगे का नाम हर्ष नहीं है लो हर्ष हो लास्ट वाला हर्ष है हर्ष सोक आश्यरी घ्रड़ा अन्मोधन यानि कि क्या होगा हणला हगा हर्षफ हर्षशुक आशयर्य घ्ड़ा अन्मोधन आधिका बोध होता है उसको हुनों क्ismay जिस भी सेंटेंस में दुख, पीडा, आश्य, घ्रिडा, अन्मोधन नहीं कि जैसे किसी कोई चीज, आप चार है वो अप्रूव हो गया, अन्मोधन, आधिका बोधो, उसको लोग इंटरजेक्शन की कटेगरी में रखेंगे, जैसे, पहला के हुरे, दूसरा के ओ, तीसरा के यह सब किसी को अंदर इंटाएंगे, पहले गई मेरे एर दीक, पहले दातमनी, ओरे रखेंगे, ध॥रुषिक की बात आयई, भी जैसे, आप we have lost the match हम लोग मैच? हा रगे फिर उसके बाद Is this really possible? क्या ऐसा समभव है? यह सब्सक्राइज नहीं सब क्या है? बेव You have scored a good marks in your ESA Next Same on you You have did such kind of silly work a silly mistake तो यह सब क्या खलाएंगे यह सब जो आएंगे इनको जो रखा जाएगा यह सब Interjection कहलाएंगे तो अगले वीडियो में हम जब जितना कुछ पढ़े हैं लग इस parts of speech से इसका example देखा जाएगा आप लोग तो जानगे कि parts of speech होता कैसे है उसको पचान कैसे करते हैं लेकिन actual implementation नहीं पढ़े यानि कि example कैसे पूछेगा तो इसके अगली वीडियो में हो लो उसकी example के बारे में देखेंगे ठीक है करते हैं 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 झाल झाल